हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है विज्ञ वास्तु एंड एस्ट्रोलॉजी के चैनल के ऊपर। और आज का जो मैं विषय लेकर के आया हूं, विषय है मंगल का गोचर। दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग जनरली जो गोचर पे विचार हम लोग करते हैं तो शनि का, राहु केतु का और गुरु का गोचर हम लोग विशेष रूप से हम लोग देखते हैं। इस बार मैं मंगल के गोचर की बात कर रहा हूं। उसका एक बहुत विशेष रीजन है, विशेष विशेष जो कारण है वो ये है कि मंगल जो है काफी लंबे समय तक जो है कर्क राशि से संबंध स्थापित रखने वाला है। ऑलरेडी 20 तारीख को जो है ऑलरेडी वो जो है मंगल आपका कर्क राशि के अंदर गोचर कर चुके हैं मंगल देव, और वो आपके दिसंबर तक जो है वहां पर रहेंगे। दिसंबर में जो जाकर के वक्री होंगे, वक्री होने के बाद में जनवरी में आपका मिथुन राशि में जो है एंटर कर जाएंगे। मिथुन राशि से फिर वापस से जो है अप्रैल के अंदर जो है वापस से हम लोग कर्क राशि में होंगे और कर्क राशि से आगे बढ़ेंगे आपके जून के अंदर, जो 7 जून के आसपास जाकर के फिर वो कर्क राशि को छोड़ते हैं। इसका मतलब यह है कि मंगल का जो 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 गोचर है वो लंबे समय तक कर्क राशि में रहेगा। आपका मिथुन राशि के अंदर भी वापस से आपका मंगल आएगा वक्री होकर होने के बाद में, क्योंकि ये लंबा गैप है, इसलिए मंगल के प्रभाव भी हम लोगों को यहाँ पर देखने पड़ेंगे। दोस्तों, मंगल के बहुत सिंपल सा ये है कि मंगल आपकी किस किस चीज का कारक ग्रह है वो हम लोगों को ध्यान रखना। मंगल जो कारक ग्रह है वो आपके एक्शंस का है। हर जो भी आप एक्शंस आप लोग करते हैं, आपकी देह का कारक ग्रह है, आपके हम लोग बोल बोला जाता है कि ब्लड का कारक ग्रह है, ब्रदर का कारक ग्रह है, आपका भूमि का, जमीन का, वार, एग्रेशन एंड जितने भी आपके झगड़े एंड ऑल सर्जरीज जितने भी हैं वो सारी की सारी मंगल से संबंध रखते हैं। देखिए, कर्क राशि के अंदर मंगल जब जाएगा तो एक स्वाभाविक सी चीज है, काल पुरुष कुंडली की जो चतुर्थ भाव की राशि है, जहां पर वो अपनी निचस्थ राशि के जो निचस्थ राशि है वहां पर वो स्थित होंगे। और निचस्थ राशि के अंदर एक फल बताया गया है कि यदि मंगल आपका निचस्थ राशि में है तो वो आपको लाउडर होकर के वर्क करेगा, मतलब आपका एग्रेशंस होंगे, लेकिन वो एग्रेशंस जो है वो एक्चुअली इन इन, इन एक तरीके से फ्रस्ट्रेशंस के रूप के अंदर आपके सामने आ सकते हैं। चंद्रमा कर्क राशि है, देखिए कर्क राशि जो है बेसिकली आपके इमोशंस वाली राशि है, वो राशि ऐसी है जो आपकी केयरिंग के लिए हम लोग माने जाती है। और जो मंगल का काम है, मंगल का जो कार्य है वो मंगल का काम है एक्शन करना, वार करना। तो यहाँ पर जो भी एक्शंस आप लोग लेते हैं अपने जीवन के अंदर, कर्क राशि के अंदर, आप मान करके चलिए वो सारे के सारे भावनाओं से ओतप्रोत होते हैं। और क्योंकि ये आपका नीचस्थ राशि है तो यहाँ पर जो आपकी भावनाएं हैं, आपके इमोशंस हैं, वो डिसबैलेंस होकर के कहीं ना कहीं वो फ्रस्ट्रेशंस का रूप लेकर के व्यक्ति विशेष को जीवन के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएटर बन सकता है। देखिए, क्योंकि हम लोग गोचर की बात कर रहे हैं तो गोचर में देखिए एक चीज है कि गोचर में चंद्रमा से देखूं, गोचर में लगन से देखूं, मैं कहाँ से देखूं इसको, तो देखिए सिंपल सी चीज ये है कि जो हम लोग शास्त्रीय अगर हम लोग बात करें, हम लोग क्लासिक्स की बात करें, तो ये बताया गया कि चंद्रमा से तीसरे भाव के अंदर, छठे भाव के अंदर और ग्यारहवें भाव के अंदर जब भी मंगल का गोचर होगा वो व्यक्ति विशेष के लिए शुभ है।
ऑब्वियसली। उसके अलावा जितने भी भाव हैं उन सभी के लिए मंगल के प्रभाव कुछ न कुछ अशुभ बताए गए। हम लोगों को यह ध्यान रखना है कि मंगल जहां पर भी जाएगा वहां पर आपके एक्शंस बहुत ज्यादा हो जाएंगे, वहां पर आपके एक्शंस बढ़ जाएंगे। कर्ता कि एक तरीके से मैं ये कहूंगा कि देह का कारक है मंगल, काल पुरुष कुंडली का लगन का स्वामी है और मंगल ही आपके अष्टम भाव का भी स्वामी बनता है। देखिए यहाँ पर दो पोर्टफोलियो, एक चीज है कि मंगल आपके जीवन के अंदर समस्त जितने भी कार्य हैं, मंगल कार्य, उनसे भी संबंध रखने वाला, और यही जो मंगल है अगर अशुभत्व रूप के अंदर आपके किसी के सामने आता है तो यही मंगल आपके जीवन के अंदर अचानक घटनाएं लेकर के आना, अचानक आपकी आपदाएं आना, एक्सीडेंट्स एंड ऑल, सर्जरीज, ये सारी की सारी चीजें जो है आपके मंगल से जुड़ी हुई। हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, आप लोगों को सिंपल देखिए, एक दूसरी चीज और होती है, एक चीज होती है कि आपके जीवन में प्रमुख घटनाएं कब घटित होंगी। क्या ये मंगल आपके जीवन में कोई प्रमुख घटना लेकर के आएगा? तो देखिए प्रमुख घटनाएं आपके जीवन के अंदर केवल और केवल आपकी दशा और अंतरदशा के संबंधों के अनुसार देखी जाती है। जिन लोगों की दशाएं शुभ चल रही है, शुभ भावों की दशाएं चल रही है, शुभ ग्रहों की दशाएं चल रही है, उन लोगों के लिए मंगल का प्रभाव बहुत ज्यादा हो सकता है कि इतना ज्यादा परेशान ना करे। और जिन लोगों की मंगल की दशाएं चल रही है या जिन लोगों की अशुभ भावों की दशाएं चल रही है और उन्हीं भावों से संबंध में आपका ये मंगल गोचर के अंदर उन्हीं राशियों के अंदर आ जाएगा, तो उनको उनके जीवन के अंदर ये महत्वपूर्ण घटनाक्रम के रूप में लेकर के आएगा, एक एक्शन के रूप में आएगा। लोगों को करना क्या है यहाँ पर, हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आप देखिए कि आपके लगन से आपका मंगल का जो गोचर है वो कौन सी राशि में जाएगा। और मैं ये कहूंगा कि हम लोगों को ध्यान किस चीज का रखना है। देखिए एक दैनिक जीवन होता है, वहां पर सभी के जीवन के अंदर प्रभाव पड़ेंगे, देश दुनिया में प्रभाव पड़ेंगे। सबसे पहली चीज देश दुनिया में क्या प्रभाव पड़ेगा जी, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि कालपुरुष कुंडली की जो चतुर्थ भाव की राशि है वहां पर मंगल का गोचर हो रहा है। चतुर्थ भाव हम लोगों को पता है कि माता के लिए माना जाता है, प्रॉपर्टीज के लिए माना जाता है, आपका आपका जो मासेस के लिए माना जाता है, व्हीकल्स के लिए माना जाता है। तो इंपॉर्टेंटली ये मान करके चलिए कि इस देश दुनिया के अंदर जो फोर्थ हाउस से रिलेटेड जो घटना है, मतलब आपका जनता का विरोध भी हम लोग कह सकते हैं कि जनता के अंदर आक्रोश की भावनाएं फैल जाए या इस तरह की चीजें हों या फ्रस्ट्रेशन उन लोगों के अंदर हो, वार लाइक सिचुएशन, देखिए वो ऑलरेडी चल रहा है तो उसके लिए तो विशेष मैं कहूंगा नहीं, लेकिन मेजरली ये है कि फोर्थ हाउस रिलेटेड जितने भी सुख हैं, व्यक्ति अपने सुखों के लिए, जो देश दुनिया के अंदर जितने भी लोग हैं वो अपने सुखों के लिए उनको देखिए ओवर प्रोटेक्टिव होकर के वर्क। मंगल क्या करेगा कि फोर्थ हाउस में आकर के वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा कि वट एवर जो भी मेरे चतुर्थ भाव के सुख है उनके अंदर यदि कोई व्यक्ति कोई परेशान कर रहा है तो उसके लिए वापस से उसको बोला जाए ना खदेड़ा जाए, तो इस तरह की सिचुएशन व्यक्ति की बन सकती है। तो वो देश दुनिया की।
मेष लगन के लिए ये जो चंद्रमा का जो, जो मंगल का जो गोचर है वो जाएगा आपका चतुर्थ भाव में, फोर्थ हाउस के अंदर। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये रहेगी कि फोर्थ हाउस आपके मकान का है, आपकी मदर का है, आपका प्रॉपर्टीज से रिलेटेड है, आपके घर का है, आपका पीस ऑफ माइंड है। अच्छा, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज और होगी कि जब भी आपका कर्क राशि के अंदर आपका मंगल है तो तब वहां पर आपका राहु उसके त्रिकोणीय संबंध बनाए हुए, और एक शनिदेव जो है वो आपके कुंभ राशि के अंदर स्थित है, जो षडाष्टक योग के अंदर है। तो यहाँ पर देखिए मैं कहूंगा कि दो राशियां बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक राशि आपके चार्ट में जहां पर भी आपका जो है कर्क राशि है वो राशि पे ध्यान दीजिए, और एक आपका जहां पर भी कुंभ राशि है वहां पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है कि आपके जो फ्रस्ट्रेशंस हैं, आपके जो एक्शंस हैं, अगर आपको लगता है कि आप अपने घर पे हैं, जो मेष लगन वालों की बात कर रहा हूं, अगर आप लोगों को लगता है कि आपके, आपके घर के अंदर आपकी वजह से आपका एग्रेशन, आपका फ्रस्ट्रेशन जो है पीस ऑफ माइंड को लॉस कर रहा है, तो वहां पर आपको अपने आप को सोचने की आवश्यकता है। वहां पर आपको अपने आप पे कंट्रोल करना पड़ेगा ताकि आपके घर के सुखों की हानि ना हो। अदरवाइज मंगल अगर फोर्थ हाउस में बैठा हुआ तो मोस्ट ऑफ द एक्शंस वहीं पर है, तो आपके घर का स्वयं का जो सुख है वहां पर उसकी हानि होने वाली, और उसको मैं क्यों दूर करूं, इससे अच्छा बेटर यह है कि वहां पर अगर आपको गुस्सा भी आता है तो मैं ये कहूंगा कि एटलीस्ट आपके एक्शंस जो हैं घर के ऊपर आप अपने आप के ऊपर पूर्ण रूप से कंट्रोल लगा करके रखें। बहुत बार ऐसा बहुत से लोग बोलते हैं कि साहब ऐसा नहीं होगा कि कंट्रोल होता ही नहीं है साहब, गुस्सा तो कैसे आप कंट्रोल करेंगे। तो मैं कहूंगा कि वहां पर ऐसे देवी देवताओं का जो है, जो चंद्रमा, जो मंगल जो है चंद्रमा की राशि के अंदर है, तो चंद्रमा की जो हम लोग सोमवार के दिन आप पूजा पाठ कर सकते हैं, आप शिव जी के यहाँ जा सकते हैं, आप माँ पार्वती जी की आप आराधना कर सकते हैं, कि आपके जो एंगर हैं या जो आपके एग्रेशन है वो सही दशा के अंदर आपका मूवमेंट करें। दूसरा आपका इलेवेंथ हाउस के अंदर आपका कुंभ राशि होगा, जहां पर आपका मंगल का अष्टम दृष्टि होगा शनि के ऊपर षडाष्टक योग में, तो अपने मित्रों के साथ में थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान देने की आवश्यकता है। ये दो आपके फील्ड ऐसे रहेंगे जिनका मेष लगन है, जहां पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है, और जहां पर आप अपने एक्शंस लें तो उससे पहले आपको सोचने की आवश्यकता है। एक होता है कि आप तुरंत किसी चीज को एक्शन लेते हैं, और एक चीज होती है कि आप सोच समझ करके आप कोई भी कार्य कर रहे होते हैं, तो आप सोचें उस पॉइंट के ऊपर आपको विशेष सोचने की आवश्यकताएं पड़ेंगी। जिन लोगों का जो लगन है, जिन लोगों का जो लगन है आपका वृष लगन है, वृष लगन वालों के लिए आप देखिए कि आपका जो कर्क राशि है वो कर्क राशि जाएगी आपके तीसरे भाव के अंदर, और जो तीसरा भाव है, देखिए इन जनरल तो बहुत अच्छा बताया जाता है तीसरे भाव के अंदर, बट मैं ये कहूंगा कि यहाँ पर यदि आप लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम्स आ सकती है वो तीसरे भाव की वजह से आपको परेशानी आ सकती है। तीसरा भाव आपके भाइयों का है, आपके कम्युनिकेशंस का है, नेबर्स का है। इन लोगों से जब आप डील्स करें तो वहां पर आप लोगों को सोच समझ करके आपको जो अभी आप कार्य करें वहां सोच समझ करके आपको एक्शंस लेने की आवश्यकता होगी, ताकि आपके जीवन के अंदर किसी प्रकार का विघ्न ना हो, किसी प्रकार की परेशानी ना हो।
और सेम क्योंकि कुंभ राशि जो है आपके दशम भाव जो दशम स्थान है वहां पर होगी, तो वहां पर भी आप लोगों को आपका कार्य क्षेत्र वहां पर भी आपको सोच समझ करके एक्शन लेने की आवश्यकताएं पड़ेगी। यदि आपको लगता है कि आपके एक्शंस के कारण आपके भाइयों के साथ में आपके संबंध अच्छे नहीं है, या आपके भाइयों के साथ में या आपके नेबर्स के साथ में कोई प्रॉब्लम आ रही है, या आपके ऑफिस के अंदर आपके गुस्से के कारण परेशानियां आ रही है, तो आप लोगों को वहां पर समझने की आवश्यकता होगी। और जैसा मैंने बताया कि वहां पर सोच समझ करके एक्शन लेंगे तो परफेक्ट है, अदरवाइज ये आपके भाइयों के साथ में आपकी जो संबंध है बहुत ज्यादा अच्छे यहाँ पर नहीं बने। जिन लोगों का मिथुन लगन है, मिथुन लगन वालों के लिए अगर मैं कहूं कि कर्क राशि आपके सेकंड हाउस के अंदर होगी, और सेकंड हाउस आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आपका कुटुंब भाव है, आपकी वाणी का भाव है, आपको अपनी वाणी के ऊपर बहुत ज्यादा नियंत्रण रखना पड़ेगा, अदरवाइज अन्यथा ये जो गोचर है मंगल का, ये आपके जो द्वितीय भाव के अंदर है, आपके कुटुंब भाव के अंदर है, आपका फैमिली, आपका जो बोली की वजह से आपको परेशानी हो सकती है, आपके कुटुंब भाव के अंदर कुछ न किसी की वैमनस्यता फैल सकती है, वहां से आपको सावधान रहने की आवश्यकता। पिताजी से आपका फादर का भाव है, नवम भाव, वहां पर आपका जो राशि है वो कुंभ राशि है, तो इसका अर्थ यह है कि वहां पर आप लोगों को जो है अपने जो पिताजी हैं उनका भी आपको विशेष ध्यान रखना चाहिए, उनको वहां पर भी कोई ऐसे एक्शंस ना हो ताकि उन्हें किसी प्रकार की हानि हो या उनको कोई परेशानी हो। जिन लोगों का कर्क लगन है वो ऑब्वियसली वहां पर लगन स्थान के अंदर है, और देखिए मंगल का लगन स्थान के अंदर आना जो है, चोट लगना या स्वयं को परेशानी होना, स्वयं के फ्रस्ट्रेशन के अंदर आकर अपने स्वयं का नुकसान कर लेना, यहाँ पर ये मैं कहूंगा कि अपने आप को लेकर के जो भी डिसीजन लें वो बहुत सोच समझ करके लें, और बहुत ज्यादा गुस्से में आकर के, बहुत ज्यादा एग्रेशन के अंदर आकर के आप अपना ही नुकसान करने वाले होते हैं। तो यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो है अपने लगन को जो है बहुत ज्यादा मजबूत करना पड़ेगा, आपकी चंद्रमा की स्थिति को मजबूत करनी पड़ेगी, क्योंकि लगन स्वामी जो है वो आपका चंद्रमा है। वहां पर आप ध्यान दीजिए, और ध्यान देने में मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आप क्या कर सकते हैं। आप केवल ये कर सकते हैं कि आप अपने एक्शंस, जो भी आप एक्शंस लेने स्वयं को लेकर के, आपके पैतृक संपत्ति को लेकर के, क्योंकि कुंभ राशि आपके अष्टम स्थान के अंदर आएगी, वहां पर आप लोगों को आवश्यकता पड़ेगी कि आप विचार करें। आप अचानक से कोई भी बोला जाता है ना कि एकदम से डिसीजन एकदम से ले लें, वो उस तरह का एक्शन वहां पर मत लीजिए, जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिए। इन अ सेंस ये है कि जल्दबाजी करना आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। जिन लोगों का लगन है, आपका सिंह लगन है, सिंह लगन के लिए बारहवें भाव के अंदर, बारहवां भाव आपके लॉसेस का है, आपके खर्चों का है, विदेश का है, आपके आपके मंदिर आप बोला जाता है कि आपके आश्रम्स वगैरह के लिए भी है, और ये आपका एक तरीके से ये बोला जाता है कि ये जो है आपका बेडरूम को भी रिप्रेजेंट करता है। तो मैं ये कहूंगा कि आपके जो सिंह राशि, जो सिंह लगन वाले उन लोगों को, आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा कि एट द टाइम ऑफ जब आप सो रहे हैं तो वहां पर आप शांति रखें, वहां पर आप एग्रेशंस वहां पर नहीं होने चाहिए। जिन लोगों को देखिए यहाँ पर एक चीज और होगी कि जिन लोगों को यात्राएं करनी है या विदेश यात्राएं करनी है तो उन लोगों के लिए तो ये बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो जाएगा उनको जाने के लिए, इट इज गुड थिंग, वहां पर वो व्यक्ति जा सकता है, क्योंकि वहां पर अगर मंगल की बात की जाए तो मंगल यहाँ पर जो है नाइन्थ हाउस का लॉर्ड भी बनता है, आपका फोर्थ हाउस का लॉर्ड भी बनता है, और वो आपका ट्वेल्थ हाउस में जाएगा, तो ठीक है, वहां पर अगर जिसको यात्राएं करनी है उन लोगों के लिए ठीक है, मौका देगा वहां पर जाने के लिए, बट स्टिल शांति रखिए ट्वेल्थ हाउस को लेकर के। वहां पर खर्चे बहुत ज्यादा बढ़ सकते हैं। किस चीज से खर्चे बढ़ सकते हैं? अगर आपने कोई फाइट किया है तो वहां पर आपको फाइट फाइट की वजह से जो है आपका खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। देखिए जो भी ग्रह ट्वेल्थ हाउस के अंदर जाएगा, पाप ग्रह है तो वो पाप कर्मों के द्वारा आपका जो है खर्चा करने वाला हो जाता है, शुभ ग्रह तो वो शुभ कर्मों के द्वारा। तो यहाँ पर यदि मंगल जाएगा तो इसका मतलब यह है कि अगर आपका खर्चा बढ़ेगा तो वो किसके कारण हो सकता है? वो फाइट्स के कारण हो सकता है या परेशानी के कारण हो सकता है। तो ध्यान दीजिएगा वहां पर उस चीज के। कोई भी ऐसे फैसले नहीं, लम, जो जो लॉन्ग टर्म जो आप इन्वेस्टमेंट करते हैं वहां पर आप सोच समझ करके इन्वेस्टमेंट कीजिए, वो आपके लिए ज्यादा बेहतर रहेगा। व्यापार आपका साझेदारी के साथ में, आपकी जो जीवन साथी है वहां पर उन लोगों के साथ में आपको रिलेशंस जो हैं आपको सौम्यता आप, आपको रखनी पड़ेगी, क्योंकि अन्य अचानक से हो सकता है कि वहां पर किसी न किसी प्रकार की आपकी आपस के अंदर ना बने, वो थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। कन्या लगन की अगर हम लोग बात करें तो कन्या लगन के अंदर आपके इलेवंथ हाउस के अंदर होगा, इलेवंथ हाउस और आपका जो कुंभ राशि है वो आपकी पड़ेगी आपका छठे भाव के अंदर। इलेवंथ हाउस आपके बड़े भाई बहनों का है, आपके मित्रों का है, आपके दोस्तों का है। In general this is good combination. Eleventh house के अंदर अच्छा भी माना गया है कि इलेवंथ हाउस के अंदर गेन्स के लिए अच्छा है कि आपके गेन्स मिलेंगे, बट मैं ये कहूंगा कि यहाँ पर बड़े भाई बहनों से लेकर बड़े जो आपके मित्र हैं उन लोगों से कुछ ना कुछ ऐसी स्थितियां बन सकती है कि वहां पर आपकी वजह से, आपके गुस्से के कारण उनको कोई ना कोई हानि हो, तो उनसे संबंधित जो भी कार्य करें वहां पर आपको थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकताएं होंगी। जो आपका, जिनका भी आपका जो है तुला लगन है, तुला लगन के लिए आपके टेंथ हाउस के अंदर होगा, आपके कर्म क्षेत्र के अंदर आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अपने हायर बॉसेस के लिए आपका ध्यान देने की आवश्यकता है, पिता की फैमिली वहां पर आप लोगों को आवश्यकताएं पड़ेगी कि वहां पर जो भी फैसले लें आप, जो भी डिसीजन लें वो सोच समझ करके लें। संतान से संबंधित कोई भी अगर आप फैसला लेते हैं तो वहां पर संतान से संबंधित भी थोड़ा सा आपको एग्रेशन या उस चीज का त्याग आप लोगों को करना पड़ेगा, वहां पर भी थोड़ा सा ध्यान दें, क्योंकि आपकी कुंभ राशि जो है वो आपके पंचम भाव में है। मैं देखिए वापस से एक बार बता देता हूं कि मैं कुंभ राशि और कर्क राशि क्यों ले रहा हूं। देखिए कर्क राशि में वहां पर दो पाप ग्रहों का संबंध होगा, मंगल वहां पर होगा, मंगल जो है आपका कर्क राशि में होगा और उसी समय आपका जो राहु है, राहुदेव आपके मीन राशि के अंदर गोचर करेंगे। सेम टाइम के ऊपर आपका जो शनिदेव है वो शनिदेव आपके कुंभ राशि के अंदर होंगे, जहां पर मंगल की अष्टम दृष्टि होगी। तो समझिएगा इन बारह राशियों के अंदर दो राशियां ऐसी रहेंगी जहां पर मुख्यतः केवल पाप ग्रहों का संबंध यहां पर मुख्य रूप से बना, एक कुंभ राशि रहेगी और एक आपका कर्क राशि रहेगी। तो वो एक पॉइंट है जहां पर, इसलिए मैं इन दोनों पॉइंट्स को मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि यहां पर ये पॉइंट है जहां पर आपको ध्यान देना है। जिन लोगों का वृश्चिक लगन है, वृश्चिक लगन के लिए आपका जो नाइन्थ हाउस के अंदर आएगी, नाइन्थ हाउस के अंदर और आपका फोर्थ हाउस, इसका मतलब मदर और फादर, आप लोगों की लाइफ के लिए विशेष रूप से वो ऐसे पॉइंट्स हैं जहां पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। आपकी प्रॉपर्टीज, पैतृक संपत्ति या पिताजी से संबंधित कोई कार्य, माता से संबंधित कोई कार्य, वहां पर जो भी फैसले यदि आप लेते हैं तो वहां पर सोच समझ करके लीजिए और वो सोच समझ करके वहां पर जल्दबाजी नहीं करना। और वहां पर जो है आप लोगों को जो है विशेष रूप से कूल एंड काम रह करके आप लोगों को कार्य करने हैं। हो सकता है कि वहां पर लाउडर होकर के आप अपना ही नुकसान कर लें, हो सकता है माता जी और पिताजी जो है उनको परेशानी हो, आपकी प्रॉपर्टी से संबंधित आपकी परेशानी हो, आपके गुरुजनों से संबंधित कोई ना कोई ऐसा इश्यू आप लोगों की लाइफ के अंदर हो। तो मैं कहूंगा कि ये आपके हाथ में है। देखिए दोस्तों, दो चीजें होती है। एक चीज होती है कि मेरे जीवन के अंदर मुख्य इवेंट होगी या नहीं होगी। देखिए मुख्य इवेंट आपके जीवन के अंदर वो निर्भर करती है आपकी दशा और अंतरदशा के ऊपर। और जब हम लोग नाड़ी ज्योतिष के अंदर भी हम लोग जाते हैं तो वहां पर प्रोग्रेस लगना की हम लोग बात करते हैं, प्रोग्रेशन की बात करते हैं, हर ग्रह का वहां पर हम लोग प्रोग्रेशन देखते हैं, तो वहां पर भी एक पर्टिकुलर टाइम निकल करके आता है। ऐसा नहीं है कि सभी के जीवन के अंदर ही अशुभत्व आ जाएगा, सभी के जीवन के अंदर शुभत्व आ जाएगा। हाँ, प्रभाव अवश्य पड़ता है, एक आम जीवन के अंदर सभी की लाइफ के अंदर प्रभाव पड़ता है, जो कि छोटे रूप में भी हो सकता है। और यदि छोटे रूप के अंदर यदि आप लोगों के सामने ये चीजें आ रही हैं तो वहां पर हम लोगों को ध्यान देना पड़ता है, वहां पर हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज दशा और अंतरदशा के अनुसार जिसको भी जो मिल रहा है वो तो मिलना ही है। धनु लगन, धनु लगन के लिए जो आपकी जो धनु लगन के लिए आपके अष्टम स्थान के अंदर है, यहां पर ध्यान देने की आवश्यकता है दोस्तों। दोस्तों जिन लोगों के धनु लगन है, धनु लगन के अंदर आपका मंगल का जो गोचर है वो आपका अष्टम स्थान के अंदर जाएगा। और अष्टम स्थान के अंदर जाने के बाद में देखिए यहाँ पर अष्टम स्थान अचानक घटनाएं के लिए भी जिम्मेदार होता है, आपका पैतृक संपत्ति के लिए भी माना जाता है आप लोगों के लिए, और जिनकी शादियां हो चुकी उनके लिए ससुराल के लिए भी माना जाता है। तो मेजरली आपकी जो एक्शंस है, आ, मैं कहूंगा कि ससुराल के प्रति थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान देने की आवश्यकताएं पड़ेगी, वहां पर आपको लाउडर नहीं होना है। पैतृक संपत्ति से रिलेटेड कोई भी घटना यदि वहां पर चल रही है या कोई भी बात अगर वहां पर चल रही है तो वहां पर थोड़ा सा सोच समझ करके जल्दबाजी के अंदर हम लोगों को फैसले वहां पर नहीं लेने। और जिन लोगों के यहाँ पर ऑलरेडी पाप ग्रह स्थित है उन लोगों को देखिए विशेष ध्यान देने की आवश्यकताएं पड़ेंगी। यहाँ पर पाप ग्रह कौन कौन से, मान लीजिए कि कर्क राशि में जिनकी धनु लगन है और कर्क राशि के अंदर जिनका जो है शनिदेव बैठे हुए हैं ऑलरेडी हो, या वहां पर राहु बैठा हुआ ऑलरेडी, या वहां पर केतु बैठा हुआ ऑलरेडी, उन लोगों को थोड़ा ध्यान देने की आवश्यकता है। और मैं कहूंगा कि यहाँ पर जो विशेष जो पूजा अर्चनाएं हैं वो अवश्य करनी चाहिए यहाँ पर ऐसी स्थितियों के अंदर।
किसकी पूजा अर्चना करें? देखिए आप शिव जी की आराधना आप कर सकते हैं, आप हनुमान जी की आराधना यहाँ पर कर सकते हैं। हनुमान जी की आराधना आप लोगों के लिए बहुत बेहतर रहेगा। अगर यहाँ पर आपको किसी न किसी प्रकार से अचानक अचानक कोई परेशानी आती है तो सावधान रहने की आवश्यकता है। जिन लोगों का जो है मकर लगन बनता है, तो मकर लगन के लिए आपका जो मंगल है वो आपके सप्तम स्थान में जा रहा है। इसका मतलब जीवन साथी, आपके जो पब्लिक रिलेशंस हैं, आपके जो बिजनेस है, व्यवसाय है, वहां पर आप लोगों के जो जो एक्शन है मेजरली वो एक्शंस आप लोगों को ध्यान देने की आवश्यकता है। और एक आपका कुटुंब भाव, that is Aquarius sign, जो कि आपका कुंभ राशि, जो कि आपका सेकंड हाउस में है। इन दो से संबंधित आप लोगों को जो है फैसले जो भी आप लें वहां पर कूल एंड कूम काम होकर के फैसले लें। अदरवाइज होगा क्या कि किसी का विवाह जीवन है तो वहां पर विवाह जीवन के अंदर अचानक कोई ना कोई घटना ऐसी आएगी जहां पर वो प्रॉब्लम्स क्रिएटर बन सकता है। देखिए इसके देखिए एक चीज और बताऊं ना, बहुत बार ये होता है कि देखिए हर बॉडी का पार्ट भी है, यहाँ पर अगर नकारात्मकता है देखो तो हर जगह नकारात्मक, कि मंगल जहां पर भी जाएगा वो सर्जरी का कार्य है साहब, वो मंगल वहां पर सर्जरी देने की भी कोशिश करेगा, लेकिन हर किसी के साथ में ऐसा नहीं होता है दोस्तों। तो वो जो चीजें हैं वो अपनी जगह है। अगर कोई परेशानी है तो हम लोगों को पता है कि हम लोगों को क्या करना है, आराधनाएं करनी है। किसकी आराधना करनी है जी? यहाँ पर हनुमान जी की आराधनाएं करनी है, हनुमान जी के मंदिर जाना है, हनुमान जी के मंदिर में जाकर के आप दीप जला सकते हैं। वहां पर जिनको बहुत ज्यादा परेशानियां हैं वो लोग जो हैं, जो वो लगन जहां पर मंगल जो है अकारक होते हैं, जो कि मंगल के शत्रु लगन है जितने भी, वहां पर जाकर के आप मंगल के आप दान कर सकते हैं, वहां पर दान धर्म कीजिए। और जिन लोगों को अगर मान लीजिए कि बहुत ज्यादा दुर्घटनाओं का डर है तो वहां पर मैं कहूंगा कि जाकर के जो है आप लोग रक्तदान, एक ब्लड जो होता है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट डोनेशन है, वो आप कीजिए ताकि आपको कोई परेशानी नहीं है। स्पेसिफिकली जैसा धनु लगन है, धनु लगन के लिए अगर मान लीजिए कि एट्थ हाउस के अंदर अभी गोचर चल रहा है, तो वहां पर अगर आपको किसी प्रकार की परेशानियां हैं, आपको लगता है कि दुर्घटनाएं हो रही है, छोटी मोटी या परेशानियां बढ़ रही है, या कोई सर्जरी वगैरह का इस तरह का कोई चीज चल रहा है, उस कंडीशन के अंदर आप ऐसा कर सकते हैं। जिन लोगों का कुंभ लगन है, कुंभ लगन वालों के लिए जो है आपका लगन स्थान और एक आपका छठा भाव। छठा भाव दिस इज इन जनरल वैसे तो अच्छा है, यहाँ पर इतना अशुभत्व नहीं है, जैसे मैंने बताया कि चंद्रमा से तीन छह ग्यारह या लगन से तीन छह ग्यारह ऐसे वो भाव है जहां पर मंगल का गोचर विशेष किसी को परेशान करने वाला नहीं बनता इन जनरल। बट स्टिल छठा भाव किस चीज का है? आपके आपके जॉब का है, आपके मामा का है, ननिहाल का है, तो ननिहाल पक्ष से आपको सावधान रहने की आवश्यकता है, उनसे संबंधित रिलेशंस के अंदर आप लोगों को ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी, वो चीजें आप यहाँ पर देख सकते हैं। और सबसे जो आखिरी लगन है वो है आपका मीन लगन। मीन लगन वालों के लिए जो गोचर है पंचम भाव में है। पंचम भाव का मतलब ये हो गया कि आपका आपका जो किसी का लव अफेयर है तो वहां पर अपने फ्रेंड्स का या अफेयर जिनसे है उन पर भी थोड़ा सा वहां पर झगड़ा होने की आवश्यकताएं पड़ेगी, तो वहां पर कूल एंड काम रहिए अपना अपना जो स्कूल जहां पर भी आप एजुकेशन प्राप्त कर रहे हैं वहां पर आप लोगों को कूल रहने की आवश्यकताएं पड़ेंगी, क्योंकि वो आपके स्कूल एजुकेशन को भी इंगित करता है पंचम भाव।
कूल रहने की यहाँ पर आवश्यकता पड़ती है। एक चीज ये भी है कि पंचम भाव जो आपके संतान का कारक भी है, तो यहाँ पर मुख्य रूप से मैं कहूंगा कि यहाँ पर आप अपने संतान जो भी संतान है, संतान से संबंधित जो भी फैसले लें वहां पर आपको जल्दबाजी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। एक दूसरी चीज और हो सकती है यहाँ पर कि आपके विशेष रूप से जो खर्चे हैं वो संतान को लेकर के आपके जो विशेष रूप से खर्चे हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे, तो उसके लिए आपको तैयार रहने की आवश्यकता पड़ेगी। दोस्तों ये एक देखिए जो मैंने फल बताए ये बहुत जनरल फल है जो आ, मंगल के गोचर के गोचर जो है मंगल का जो चलता है उसके लिए होता है। एक चीज और होती है यहाँ पर कि मंगल किसके त्रिकोण भाव से गोचर करता है। तो जैसा मैंने बताया कि मंगल जो है कारक ग्रह है आपका, जो एक्शन का है, जमीन का है, वार का है, लड़ाई झगड़े का है, सर्जरीज का है। तो एक बहुत सिंपल सी चीज ये कही जाती है कि मंगल जिसके भी त्रिकोण भाव के अंदर से जो है गोचर कर रहा होगा, जैसे मान लीजिए कि मंगल किसी के सूर्य के त्रिकोण भाव से, त्रिकोण भाव का मतलब ये हो गया कि मंगल किसी का चार, आठ और बारह राशि, मतलब कर्क राशि के अंदर हो, वृश्चिक राशि के अंदर हो, आपका मीन राशि के अंदर हो सूर्यदेव, और वहां से आपका मंगल का गोचर यदि चल रहा है तो इसका मतलब यह है कि वहां पर आपके पिता से संबंधित जो है व्यक्ति विशेष के अंदर कोई झगड़े वगैरह पड़ सकते हैं, वहां पर आपका जो है ईगो बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाता है, वो पिता की सर्जरी या संतान से संबंधित जो है वहां पर सर्जरी, इस तरह की चीजें वहां पर बनती। अगर मान लीजिए कि मंगल का जो संबंध है चंद्रमा से बनता है तो इसका मतलब चंद्रमा माँ का कारक है, तो वहां पर जो मेजरली इवेंट्स जो किसके साथ में घटित होनी है, वहां पर माँ के साथ में घटित होनी है। माँ का वहां पर जो है अपनी मदर का ध्यान रखिए, वहां पर मदर की सर्जरी हो सकती है, माँ के साथ में जो जो फाइट्स है या इस तरह की चीजें आप माँ के साथ में जो है वो बन सकता है, रिलेशनशिप वहां पर थोड़ा सा एग्रेशन के साथ में बन सकता है। देखिए अच्छा एक चीज और है कि यहाँ पर मंगल जो है कारक है, ब्रदर का कारक ग्रह भी है, तो उनको भी आप ऐड कर सकते हैं यहाँ पर ना, कि जैसे मान लीजिए किसी का मंगल है ब्रदर का कारक है, तो इसका मतलब है कि भाइयों की यात्राएं वहां पर हो सकती है, आपके जो भी छोटे भाई हैं उनको यात्राओं का सुख मिल सकता है। मंगल और चंद्रमा के ऊपर से जा रहा हूँ। मंगल यदि देखिए जी बुध के साथ में है तो बुध जो है बेसिकली कारक ग्रह है, आपके लवर्स का कारक ग्रह माना जाता है, वो एजुकेशन का कारक ग्रह भी माना जाता है। तो ये मंगल क्या करेगा कि जो पढ़ने वाले हैं जिनका बुध चार, आठ, बारह राशियों के अंदर है, उन लोगों के साथ में ये होगा कि जिनके अगर मान लीजिए कोई फ्रेंडशिप है, लव अफेयर्स है, उनके साथ में संबंध जो है बहुत ज्यादा अच्छे नहीं हो सकते, वहां पर कुछ ना कुछ ऐसे इश्यूज होंगे जहां पर आपके फाइट्स हो सकते हैं, वहां पर परेशानी हो सकती है। एजुकेशन जहां पर यदि आप लोगों का है तो वहां पर एजुकेशन के अंदर कुछ ना कुछ व्यवधान आपके बन सकते हैं। तो वहां पर आप लोगों को करना क्या, वहां पर आप लोगों को सोचना है, रिथिंक करना, मतलब कोई भी फैसला ऐसा नहीं लेना जो कि जल्दबाजी के अंदर आप, आप आकर के कोई कार्य करें। मंगल यदि जिन लोगों के शनि के त्रिकोण से जा रहे हैं तो देखिए शनिदेव जो होते हैं वो आपके कर्म कारक है, तो आपका जो ऑफिशियल है या आपके सर्वेंट्स हैं या आपके वर्क प्लेसेस हैं, वहां पर आप लोगों के एग्रेशन बढ़ जाएंगे बहुत ज्यादा, वहां पर फाइट्स होने की संभावना बनती है, वहां पर आपका चोट लगने की भी संभावना बनती है कि पाँव के ऊपर किसी न किसी प्रकार की चोट लगे, या तो आप लोगों को जो भी कार्य करें वहां पर जो अपने प्रोफेशनल लेवल पे वहां पर आपको कूल एंड काम रहकर रह करके आपको कार्य करने की आवश्यकता वहां पर पड़ेगी।
मंगल शुक्र के साथ जाएगा तो शुक्र इसका मतलब वो जीवन साथी का कारक ग्रह है, तो ऑब्वियसली वहां पर मैं ये कहूंगा कि जिनका मंगल का शुक्र का त्रिकोण संबंध बनेगा, आ, मतलब जिनका शुक्र जो है आपका मीन राशि के अंदर है, आपका जो कर्क राशि के अंदर है, आपका वृश्चिक राशि के अंदर है, उन लोगों के साथ में जो है जीवन साथी को लेकर के उनके साथ में किसी न किसी प्रकार का व्यवधान हो सकता है, फाइट्स हो सकते हैं। तो इसका मतलब वहां पर जीवन साथी के साथ जब भी जब आप चाहें तो वहां पर थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है, मतलब कूल एंड काम रहना और उनके सामने गुस्सा नहीं करना है। ऐसे ही जो है मंगल नेटल मंगल के ऊपर के जाएगा तो इसका मतलब है कि आपके जो ब्रदर हैं या जो प्रॉपर्टीज है वहां पर आप लोगों को ध्यान रखने की आवश्यकता है, उनके साथ में किसी न किसी प्रकार की सर्जरी का या इस तरह के योग वहां पर बनते हैं। मंगल मान लीजिए केतु के त्रिकोण के अंदर हो, केतु जिनका जो है मान लीजिए कि आपका मीन राशि के अंदर, आपका वृश्चिक में है, कर्क राशि के अंदर, क्योंकि मंगल केतु के त्रिकोण के अंदर यदि हो जाएगा तो इसका अर्थ यह है कि ब्रदर से संबंधित कोई ना कोई परेशानी वहां पर व्यक्ति विशेष हो सकती है, प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई ना कोई इश्यूज वहां पर हो सकते हैं, आपकी जो मशीन्स जो होती है, मशीन की जो वायरिंग्स होती है उनको लेकर के किसी न किसी प्रकार की प्रॉब्लम्स हो सकती है, परेशानियां हो सकती हैं। फीमेल चार्ट्स जो है वहां पर भी इसी प्रकार की जो संभावना है वहां पर बनती है, वो हस्बैंड को लेकर के उनके साथ में इवेंट्स मुख्य रूप से होंगे वहां पर ना। जिनका राहु अगर मान लीजिए कि मीन राशि में ऑलरेडी बैठा हुआ है, जिनका या मीन राशि में राहु है, आपका कर्क राशि में है, आपका स्कॉर्पियो साइन के अंदर राहु बैठा हुआ है, उन लोगों को ध्यान रखने की आवश्यकता। देखिए वहां पर जो है भाइयों का जीवन के अंदर बदलाव आए, अगर वो फीमेल चार्ट है तो फीमेल के जो हस्बैंड है उनके लाइफ के अंदर बहुत बड़ा चेंज आने वाली, वो चेंजेस वाला समय है और वो बदलाव वहां पर देखने को मिलेगा ही मिलेगा। पॉजिटिव होना चाहिए वहां पर प्रॉपर्टीज को लेकर के या इस तरह की चीजें आपको नहीं करनी है। आ, मैं ये कहूंगा कि अगर ये कॉम्बिनेशन किसी के चार्ट में ऑलरेडी बना हुआ है मंगल और राहु का कॉम्बिनेशन, तो उन लोगों को थोड़ा से सावधान रहने की आवश्यकता है। उन लोगों को चाहिए कि आप अपने जो भी देवी देवताओं की आप वर्शिप करते हैं उनकी वर्शिप आप करते रहिए, अपने कुल देवताओं की आप वर्शिप कीजिए। और स्पेसिफिकली अभी तो मैं कहूंगा क्योंकि कर्क राशि के अंदर गोचर चल रहा है तो यहाँ पर आप शिव जी की आराधना कर सकते हैं, आप माता पार्वती की आप आराधना कीजिए यहाँ पर। और उन लग्नों के लिए जहां पर ये मंगल जो है कारक हैं, उन लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि जाकर के जो है वो दान करने मंगल से संबंधित आप जो है लाल मसूर की दाल आप दान कर सकते हैं। जिनके एक्सीडेंट्स वगैरह का इस तरह की चीजें पहले से होती आ रही है उन लोगों को जो यहाँ पर जो है ब्लड डोनेशन या उस तरह की चीजें आप कर सकते हैं, वो अच्छा रहेगा। और जिन लोगों के मंगल देव जो जिन लग्नों के लिए मंगल जो है वो शुभ हैं, उन लोगों को चाहिए कि वो जाए हनुमान जी के मंदिर में जाए, वहां पर जाकर के आराधना करें, वहां पर आप वहां पर जाकर के आप जो है हनुमान चालीसा का आप पाठ कीजिए। किसी को संकट आ रहा है, किसी को भी एक्स वाई जेड, तो वहां पर संकट मोचन हनुमानाष्टक का आप पाठ कीजिए। देखिए दोस्तों ऑलरेडी मैं अच्छा एक बार पहले भी बोल चुका हूँ यहीं पर, मैं ना रिपीटेशन में हो जाएगी बात, बट स्टिल मैं यही कहूंगा कि देखिए जीवन की घटनाएं जो है विशेष, ऐसा नहीं है कि हर किसी को डर जाना है। जीवन की विशेष घटनाएं हमेशा नहीं होती है। जीवन की विशेष घटनाओं के लिए विशेष हैं आपकी दशा और अंतरदशाएं, और मैं उसके लिए पहले कहता हूँ जिनकी शुभ दशाएं वहां पर इतना ज्यादा कोई अशुभत्व की आवश्यकता है, आप लोगों की आवश्यकता डरने की आवश्यकता नहीं।
छोटा सा वीडियो था, आशा कर रहा था क्योंकि लोगों ने बहुत ज्यादा इसको जो है डरा रखा था, बहुत ज्यादा मैंने देखे कि लोग घबराए हुए हैं। ये कर्क राशि के अंदर आपका मंगल का गोचर होगा, यहाँ पर राहु का गोचर जो आपका मीन राशि से जा रहा है, और there are so many things. तो देखिए एक चीज मैं ये कहूंगा, देखिए होगा क्या अगले साल वाकई में अगर देखा जाए तो जितने भी जलीय राशि है वहां पर जो है शनि राहु का मीन राशि के अंदर जो है शनि राहु एक साथ होंगे अप्रैल अप्रैल के अंदर आसपास जो है, और वहां पर मंगल भी जो है आपका इसी राशि के अंदर होगा, आपका जलीय राशियों के अंदर होगा। तो ऑब्वियसली देखिए जलीय राशियां जो हैं वो संबंधित रखती है आपके इमोशंस से रिलेटेड, आपकी पीस ऑफ लाइफ से रिलेटेड। तो डेफिनेटली ये जो गोचर हम लोगों के जो चलेंगे वहां पर कुछ ना कुछ मानसिक दबाव आप महसूस करते हैं। अदरवाइज देखिए मानसिक दबाव यदि आप लोगों को है तो उसके लिए उपाय एक ही है कि आप लोगों को भगवान की जो है या जो भी आप जा रहे हैं अपने आप को स्ट्रेंथ में रखिए, जो भी फैसले लेते हैं आप सोच समझ करके करिए। और आप, अब आप लोगों को पता ही है आपके लगन के अनुसार ना कि कौन कौन से लाइफ के पार्ट के अंदर आपको जल्दबाजी नहीं करनी। मैं सिर्फ ये कहूंगा कि आपको जल्दबाजी में कोई भी फैसला नहीं लेना है, और अगर आपको लगता है कि आप लाउडर हैं तो वहां पर आपको शांत होकर के पीस शांति के साथ बैठ जाना। थैंक यू सो मच, धन्यवाद, नमस्कार। आशा करता हूं कि ये वीडियो जो मैं समझाना चाह रहा था आप लोग समझ पाए होंगे। Thank you so much, bye bye.